ओम सिरी गने साय नमा दोस्तू एश्ट्रो समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हारदिक स्वागत है दोस्तू आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 6 नवंबर रविवार के रासी फलकेप बारे में कि यह दिन मीन रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला है किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिस और वियापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पकोन जानकारी हम आपको देंगे और इसे वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगो से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी इने वीडियो पहुंश सके चलिए दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा मीन रासी वालों के लिए रवीवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला हैं दोस्तो आज अचानक धनलाब प्राप्ति के आपके लिए अनेको योग बन रहे हैं और आपकी परियसानियां दूर हो सकती हैं आप अपने करम पर भरोसा रखते हुए अपने कामकाज को बहतर दिशा देने का प्रियास करें जिससे समय के नुसार आपको अच्छी सफलता प्राप्त हो सकें दोस्तो साथिसाथ उन्नती से संबंदित किसी सुब समाचार की आज आज आपको प्राप्ती होगी आद्यहत्मेक छित्र से जुड़े किसी अनुबवी व्यक्ती का सानिध्य आज आपको प्राप्त होगा विध्यारती अपने लक्ष के प्रती एकागर छित रहेंगे तथा उसका पैणाम भी उनको उचित प्राप्त होगा दोस्तो साती सात जो काम पिछले कुछ समय से रुके हुए थे या अटके हुए थे उनके आज पूरे होने के योग बन रहे हैं आपकी योगता पर प्रती बाग खुलकर लोगों के सामने आईगी अपने प्रती दुंदियों पर सपलता और आज आपको विजय प्राप्त होगी आप अपनी दिंचरिया वे आदतों का विशेश रूप से अवलेकन कर रहे हैं जिससे आपके व्यक्तित्व में आश्चार्य जनक निखार आएगा संतान किशिक्षा वे केरियर आदी से संबंदित भी कोई बड़ा निर्णे आज आप ले सकते हैं विद्यार्तियों की पड़ाई वे केरियर संबंदित समस्याओं का समाधान होगा जिससे सबी लोग राहत महसूस करेंगे आप भी अपनी कोशल शम्ताओं का भरपूर इस्तमाल करें बड़े बजरुगों का आशिरवाद वे किरिपा भी आज आपके उपर बनी रहेगी स्वास्त में भी सुधार आने से आप अपने अंदर एक नही उर्जा महसूस करेंगे और पूरे आत्म विश्वास के साथ अपने कालरे के प्रती ध्यान देना सुरू करेंगे किसी रिष्टेदार से संबंदित कोई सुब समचार मिलने से बन में प्रफुल लता रहेगी दोस्तो साथ साथ आप लोग वेहवार कुशल होते हैं आप बुद्धी मता वेहोसियारी से भी सभी काम आज कर पाएंगे जिससे आपको काफी खुसी का अनुभव होगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगटिव हो सकता है दोस्तो आज सामाजिक मान सम्मान प्राप्त होने की संभावना कम हैं इसलिए किसी भी कारे को इस्तिरता और गंबिरता पूरवक करें जिससे आपको क्यामियाबी और सम्मान प्राप्त हो सके सगे संबंदियों से संबंद खرाब होने की भी संभवना बन रही है धन संचे करने का आज प्रियास विफल हो सकता है साफधान रहे साथए साथ आर्थिक मामलों में भी साफदानी बरतने की आपको आवश करता है भाईयों से संपत्ती वे बटवारे संबंदित विवाद का हल किसी की मदद से हो जाएगा आपसे संबंदों को ना बिगाड़े युवा वर्ग अपने केरियर के साथ किसी प्रिकार का समझोता ना करें साथि साथ आज आपको अपने क्रोध वे आक्रोस पर काबू रखना आवशक हैं कैई बार जल्दवाजी वे अति उत्सा में बनाया गया खेल बिगड सकता है जिससे परिवारिक सुक्सांती भी प्रभाबित हो सकती हैं अपने लक्ष के प्रती पैनी नजर रखना आपके लि सकते हैं इसलिए बहतर उपाए यह हैं कि आप बुरे लोगों की संगती से दूर ही रहें बड़े बजर्गों के स्वास्त का भी आपको ध्यान रखने की आवशक्ता है साते सात व्यर्थ के कारों में धन खर्च होने के भी योग प्रवल्लता से बने हुए हैं भूमी या व बनाएं तो आप के लिए बहतर रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ कैसे रहने वाली हैं दोस्तो दामपत्य जीवन को लेकर इस्तितियां काफी अच्छी रहने वाली हैं जीवन साती के साथ मधूर संबंद होने के साथ साथ आपको उनका शयोग भी प्राप्त हो सकता है घर परिवार की शुक्ष विदा के प्रती आज आपकी प्रात्मिकता रहेगी पती पतनी के बीच संबंद मदूर रहेंगे परंतु संतान का कोई जिद्दीपन या नकारात्मक रविया आपकी चिंताओं का कारण बन सकता है दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका वैवेसाय केरियर कैसा रहने वाला हैं दोस्तो वैपार के विस्तार संबंधी नई संभावना पर विचार होगा अपना पूरा जोस मार्केटिंग में तथा अपने प्रोडेक्स के प्रमोल्सन में लगाएं नोकरी में अधिकारी आपके काम से संतुष्ट रहे और से कर्मियों का भी आज आपको पूरा सहयूग मिलेगा साती सात कार्य विस्तार की योजना भी कार्य रूप में प्रणित होगी परंतु उस योजना पर पुन्हें परिक्षन जरूर करें साती सात नोकरी में हलकी फलकी परिसानियां भी आएंगी परंतु आप अपनी ब मुराकात से आपके काम बहुती आसानी से बन सकते हैं परन्तु के इमामलों में आपका स्वाविमान आपकी उन्नती में बादख बन सकता है इसलिए अपने वहवार को थोड़ा लचीला बना कर रखें यह ध्यान रखना आपके लिए अतियावशक है कि आपकी कोई वहवसाइक गतिविदी आज लीक हो सकती है करमचारियों की गतिविदियों पर आज आप नजर रखें परन्तु जद ही इस्तितियां काबू में आ जाएंगी इसलिए आप पूरे जोस से अपने काम के प्रती एक आगरचित रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्व भूना भूजन खाने से भी आपको परेज करना होगा अन्यता पेट से संबंदित समस्य उत्पन हो सकती है इसलिए आप सुपाच्य भूजन करें और साथ साथ अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें सुस्त रहें दोस्तो आज आप इस नान आदिशे निर्वत्र होने के बाद एक तामे का शिक्क का लें इसके बाद आप इस एक तामे के सिक्क को भगवान सुरदेव का इसमन करते हुए बहते हुए जल में छोड़ दें और साथ इसाथ अपनी मनों काम नहीं मांगे या दूस्तो ऐसा करने मात्र से ही भगवान सुरदेव बहुत जल्द प्रशन होकर आपकी समस्त कश्टों को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परिशानिया चल रही हैं समस्त परिशानियों कांत करेंगे और आपको जल्द ही सुब फलोग की प्राप्ती होंगी और आपके सभी कार्रें बहुत य असानी से बनने लगेंगे दोस्तो भगवान शुर्यदेव का सिरवाद आपको टाप्त हो सच्च दिल से कमेंट स्बोक्स में जै शुर्यदेव अवस्च लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद